केम छो पब्लिक। तो आज हम करने वाले हैं सेट थियरी का एग्जाम्पल। तो देखते हैं कौन सा एग्जाम्पल हमको दिया गया है। तो आज हमको एग्जाम्पल दिया हुआ है कुछ ऐसा, for any two sets A and B. यहाँ पे दो सेट हमको दिए गए हैं A and B. हमको प्रूव करना है, prove that A union B यानी A and B का यूनियन किसके इक्वल होगा, A and B के इंटरसेक्शन के सेम होगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर यूनियन सेम है एंड इंटरसेक्शन दोनों की वैल्यू सेम है, तब कौन सा केस पॉसिबल है कि A and B दोनों की वैल्यू क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। तो देखते हैं इसको कैसे प्रूव करेंगे हम। तो जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन दिया जाए कि दो चीजों को इक्वल प्रूव करनी है आपको, तब आप कैसे कर सकते हैं। तो आपको ये प्रूव करना है कि A जो है वो B का सबसेट है एंड दूसरा आपको ये प्रूव करना है कि B जो है वो A का सबसेट है, यानी कि दोनों एक दूसरे के सबसेट हो तब हम क्या लिख सकते हैं कि A and B दोनों क्या है, इक्वल सेट है। तो ये चीज हम प्रूव करेंगे सबसे पहले कि A जो है वो B का सबसेट है। चलिए A में से एक वैल्यू ले लेते हैं, x belongs to A। X element ले लिया A में से हमने कि जो A set में है। A set में है, इसका मतलब क्या हुआ कि x belongs to होगा A union B में भी होगा। अगर A union B में है इसका मतलब A union B is equal to क्या है, A intersection B। तो x belongs to क्या होगा, A intersection B की B भी होगा इसके ऊपर से। अगर x A intersection B है इसका मतलब x किस सेट में भी होगा, B set में भी होगा। A intersection B है मतलब A में भी होगा, तो A तो हमने ले लिया था, मतलब B में भी होगा। इसका मतलब ये हुआ कि A subset है किसका, B का। उसी तरह से इसको प्रूव करेंगे हम। Y element ले लेते हैं, Y belongs to B में से ले लेते हैं, तो Y belongs to B लिया मतलब Y belongs to क्या होगा, A inter union B होगा। A union B है मतलब A intersection B भी होगा, मतलब Y belongs to A intersection B, क्योंकि ये हमको दिया गया है, ये हमको प्रूव करना है।
तो इंटरसेक्शन में भी होगा, इंटरसेक्शन में होगा, इसका मतलब y किसमें होगा, y belongs to A भी होगा, क्योंकि B में तो ऑलरेडी हमने लिया है। इसका मतलब ये हुआ कि B subset of A भी होगा। हमको पता है कि अगर कोई सेट A सबसेट B है एंड B सबसेट A है, तो इस इन दोनों के ऊपर से हम लिख सकते हैं कि अगर केस में A union B is equal to A intersection B दिया हुआ है, तो इसका मतलब ये हुआ कि दोनों सेट A and B क्या है, इक्वल है।